हेलो एवरीवन आज हम लेफ्ट ओवर राइस से परांठे बनाएंगे तो विंटर टाइम आ गया है तो विंटर में सबको परांठे बहुत अच्छे लगते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं वीडियो को एंड तक देखें लाइक शेर सब्सक्राइब करें लेट्स केट स्ट इस-से फैनल परांठे बनाने के लिए यहां पर मैंने दो कप राइस लेया हैं लेफ्ट-ोवर राइस हैं ये मेरे पास अब हम इसमें प्याज डालेंगे एक ब्याज चॉप कर लिया मैंने इसमें हरीमिर्च डालेंगे 3cm से 4 cm और अदरक हम इसमें बाटके डाल देंगे य करना है आदी चोटी चमच नमक मैंने इसमें आड कर दिया है आप कम या जादा डाल सकते हैं लाल मिर्च पाउडर मैं इसमें आड कर रही हूं गरम मसाला इसमें आड करेंगे हम आदी चोटी चमच गरम मसाला मैंने आड कर दिया है इसमें थोड़ी सी हल्दी इसमें आड करे पराठा बनाने के लिए आटा हम बिल्कुल सॉफ्ट लेंगे या फिर आप नाइट में जो आटा आपने गून के रखा है पराठा बनाने के लिए हम रोटी बेल लेंगे इसको थोड़ा मोटा ही रखेंगे हम इसके सेंटर में हम राइस का मिक्सर डाल देंगे और आप इसमें कम या ज़ादा अपने हिसाब से कर सकते हैं तो मैं इसमें स्टफिंग जादा डाल रहे हूं 3-4 चमछ मैंने ला लिया इसमें और अब हम इसे रोलंग पिंसे अच्छे से रोल कर लेंगे आटम लायम होने से आपका परांठा बहुत ही अच्छे से बेला जाएगा और इसमें से राइस बाहर नहीं निकलेंगे तो परांठा हमारा रेडी है अब हमने तवा गरम कर लिया है और अब हम इसको गी या तेल लगाके अच्छे से सीख लेंगे लेफ्ट ओवर राइस का परांठा बहुत ही अच्छा बनता है और ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही अच्छी अप्शन है ये इसको आप कर्ड के साथ या फिर चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं दोनों साइड्स को आप अच्छे से से सेख लेंगे गी या तेल लगाते हुए स्पैचुला की हेल्प से आप बहुत असानी से इसे फ्लिप करके सेख सकते हैं तो ये परांठा आपका बहुत ही क्रिस्पी बनेगा इसी तरह से हम सारे परांठे रेडी कर लेंगे तो बहुत ही असान है इसे बनाना परांठे तो आप बनाते ही हैं तो आप राइस के परांठे भी एक बार जुरूर ट्राइ करें लेफ्ट ओवर राइस के परांठे बहुत ही अच्छे बनते हैं विंटर्स में परांठे सबको बहुत ही अच्छे लगते हैं स्पेशली ब्रेकफस्ट में सब प्रैफर करते हैं कि तरह तरह के पराटे खाये जाए तो एक दिन आप ये भी ट्राइ कर सकते हैं तो गाईज आप भी बनाए गर पे और इंज्वाए करें और मुझे फीडबैक जुरूर शेयर करें आपको मेरी ये रेस्पी कैसी लगी थैस्ट वर वचीं लिए लाइक शेयर और सब्सक्रवाइब भाई टेक्यर वाई नाटेक्यर